दोस्तों ही हू रिमेन्स के जाने के बाद जो कि कैंग का एक ऑल्टरनेट वर्जन है, यहाँ पे मल्टीवर्स वॉर हम लोग को देखने को मिल रही है। लेकिन ये वॉर किस लेवल तक जाएगी अभी तक हम लोग को नहीं पता, और आगे जाके ये avengers 5 मूवी को कैसे अफेक्ट कर सकती है और उसके बाद कैसे आयरन मैन वापस आएगा, आज सब हम लोग डिस्कस करेंगे और ये भी जानेंगे कि आगे क्या होने वाला है सीजन 2 में। तो दोस्तों कंप्लीट वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोग कर दीजिए वीडियो को लाइक और कमेंट करके ये बताइए अभी तक हम लोग ने marvel की 3 टीवी सीरीज़ देख ली है, उनमें से आपको कौन सी अच्छी लगी, WandaVision, Falcon and the Winter Soldier की लोकी। साथ ही साथ जो लोग मेरे चैनल पर नए आए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी ComicBook Talks फैमिली का हिस्सा बन जाए। तो दोस्तों हम लोग शुरुआत करते हैं बिल्कुल लाइव अपडेट से। सबसे पहले हम लोग समझ लेते हैं एक वर्जन के कैंग के जाने के बाद यहाँ पे कई वर्जन के कैंग आज़ाद हो गए हैं जो कि मल्टीवर्स लेवल पे कुछ भी कर सकते हैं। यहाँ पे एक यूनिवर्स ऐसा हो सकता है जहाँ पे अभी भी एवेंजर्स टीम नहीं खत्म हुई है, यानी वहाँ की टाइमलाइन कुछ और चल रही होगी। अब यहाँ पे पहले तो क्या हुआ था, कैंग एक टाइमलाइन को कंट्रोल करके किसी तरह मैनेज कर रहा था, उस समय कोई मल्टीवर्स वॉर नहीं थी। जैसे अब यहाँ पे यूनिवर्स एक दूसरे से क्लैश हो रहे हैं, यहाँ पे कैंग को हर लेवल के यूनिवर्स को कंट्रोल करने का मौका मिल जाएगा। और लेकिन यहाँ पे अगर हम लोग बात करें अपने यूनिवर्स की, तो यहाँ पे टोनी स्टार्क तो है नहीं, लेकिन हाँ बाकी यूनिवर्स में वो अभी भी एग्जिस्ट करता है। यहाँ पे कौन एक्टर्स को प्ले करेगा ये तो आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन एक चीज़ तो कंफर्म है, avengers 5 हम लोग को मेन विलन कैंग और डॉक्टर डूम दिखाई दे सकते हैं। क्योंकि दोस्तों आप लोग तो जानते हैं एवेंजर एंड गेम मूवी क्या कमाल करके गई थी। इसके बाद रूसो ब्रदर्स से ये पूछा भी गया, अब आप क्या वापस आएंगे कोई नई एवेंजर मूवी डायरेक्ट करने को?
तो उन्होंने कहा ऐसा हो सकता है अगर ये स्टोरी उनकी favourite comic Avengers Secret War पे बेस हो।
यहाँ पे जो मेन एलिमेंट है इस मूवी का वो है मल्टीवर्स को कोलाइड होना, और यहाँ पे अब ये हो चुका है तो रूसो ब्रदर्स को avengers 5 मूवी डायरेक्ट करने के लिए आना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पे एक बात मैं क्लियर कर देता हूँ कि अगर आप लोग कॉमिक बुक पढ़ेंगे तो एवेंजर्स सीक्रेट वॉर में जो मेन विलन था वो डॉक्टर डूम था, लेकिन उसी के साथ यहाँ पे कैंग the conqueror भी उसका काफ़ी साथ दिया है। अब यहाँ पे मेरे हिसाब से सिनेमैटिक यूनिवर्स में स्टोरी थोड़ी अलग हो सकती है, क्योंकि अगर हम लोग बात करें थैनोस के मोटिव की, उसने इन्फिनिटी स्टोन इसलिए कलेक्ट किया था ताकि वो लेडी डेथ को इम्प्रेस कर सके, लेकिन यहाँ पे
उसने सिनेमैटिक यूनिवर्स में ये सब काम इसलिए किया ताकि वो एक बैलेंस क्रिएट कर सके।
पर आपको पता है दोस्तों, एवेंजर 5 आने के पहले हम लोग को एक और मूवी दिखाई देगी या फिर वो टीवी सीरीज़ के रूप में आएगी जो कि है यंग एवेंजर्स। अब यहाँ पे एक बात तो है, अभी यंग एवेंजर्स कौन है marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स में वो हम लोग को पता चल गया है। जैसे हॉकाई की तरफ से केट बिशॉप आने वाली है, यहाँ पे फिर she Hulk है, उसके बाद मिस marvel है, और भी काफ़ी लोग हैं जैसे कि विकन और स्पीड। लेकिन यहाँ पे एक कैंग का वेरिएंट है जो कि आगे जाके हीरो बन जाता है और वही पहला मेंबर होता है यंग एवेंजर्स टीम का, जिसका नाम होता है आयरन लैड। अब आप लोग सोच रहे होंगे असल में तो वो हार्ली बन जाता है ना, जो कि हम लोग को दिखाई दिया था आयरन मैन 3 मूवी में। तो दोस्तों ऐसा नहीं है, असल में जो ये टाइटल है वो कैंग के एक ऑल्टरनेट वर्जन को मिला था, क्योंकि उसने अपना फ्यूचर देख लिया था, उसे पता चल गया था कि फ्यूचर में आगे जाकर कितना इविल हो जाएगा, इसलिए वो अपने वर्जन के अगेंस्ट चला गया था और एक सुपर हीरो बन गया था। और यहाँ पे उसने कैंग से फाइट भी की थी। यानी दोस्तों आगे जाके एवेंजर 5 मूवी में हम लोग को कैंग वर्सेस कैंग भी दिखाई दे सकता है।
अब यहाँ पे एक चीज़ और है, उसका इंट्रोडक्शन हो सकता है Doctor Strange Multiverse of Madness में हो, हो सकता है वो किसी और यूनिवर्स में विकन और स्पीड की हेल्प कर रहा हो। अब यहाँ पे आप लोग जानते होंगे इनका नाम असल में बिली और टॉमी है, क्योंकि वांडा के बच्चे हैं। और आप लोग को याद होगा वांडा विजन के पोस्ट क्रेडिट सीन में हम लोग ये देखे थे कि वांडा को कुछ अजीब सी आवाज़ें सुनाई देती थी अपने बच्चों की। यहाँ पे हो सकता है उनको बचाने के लिए वो एक दूसरा मल्टीवर्स का पोर्टल ओपन कर दे, जहाँ पे सिर्फ हम लोग को ये दोनों नहीं दिखाई देंगे बल्कि दो नए कैरेक्टर और आएंगे, मिस अमेरिका और दूसरा वो वर्जन का कैंग जो आगे जाके आयरन लैड बनेगा। अब दोस्तों इस वर्जन के कैंग को डॉक्टर स्ट्रेंज असली सच्चाई बताएंगे कि ये सब क्या हो रहा है, जिसे देख के वो ये डिसाइड करेगा वो करंट यूनिवर्स में रहेगा क्योंकि मल्टीवर्स वॉर हो गई है, और अपनी खुद की एवेंजर्स टीम बनाएगा और आगे जाके कैंग को सबक सिखाएगा। और ऐसा होता भी है दोस्तों। तो हम लोग को ये देखना है कि हम लोग को आगे जाके आयरन मैन भी दिखाई देता है कि नहीं, क्योंकि अगर आप लोग नोटिस करेंगे तो आयरन हार्ट की भी टीवी सीरीज आ रही है, लेकिन अभी तक हम लोग को Tony Stark current Marvel Cinematic Universe में नहीं दिखाई देगा। लेकिन हाँ, इस कैंग के वेरिएंट को जो कि अब आयरन लैड बन चुका है, उसके पास ऑप्शन होगा अपनी टेक्नोलॉजी को और इवॉल्व करने का, और यह वो टोनी स्टार्क की हेल्प ले सकता है, जिसकी वजह से उसके पास काफ़ी एडवांस आर्मर आ सकते हैं। यानी दोस्तों टोनी स्टार्क एक कैंग को ट्रेन कर रहा है ताकि वो एक इविल कैंग से फाइट कर सके। सुनने में तो काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा है, लेकिन दोस्तों ये कहानी तो बस अभी यंग एवेंजर्स तक की है। अब लोकी की सीजन टू के बाद हम लोग को आगे जाके मेन एवेंजर फाइव मूवी दिखाई देगी, जहाँ पे डॉक्टर स्ट्रेंज का भी इन्वॉल्वमेंट होगा। अभी मैं मानता हूँ कि फेज़ फोर में कोई भी avengers movie हम लोग को नहीं दिखाई दी है, जैसे कि उसकी जो आखिरी मूवी है वो है फैंटास्टिक फोर, जिसकी वजह से दोस्तों हम लोग को बाकी चार नए सुपर हीरो दिखाई देंगे और डॉक्टर डूम का भी इंट्रोडक्शन हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे आपको पता है कैंग को जो पहले टेक्नोलॉजी दिया गया था टाइम ट्रेवल करने के लिए, वो डॉक्टर डूम ही दिए थे। यानी दोस्तों वो आगे जाके कैंग की काफ़ी हेल्प कर सकते हैं। लेकिन असली दिक्कत तब आएगी जब ये सब होने के बाद गैलेक्टस की एंट्री हो जाएगी। दोस्तों हो सकता है अभी तक marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स में गैलेक्टस को एक गहरी नींद में दिखाया गया हो, लेकिन जैसे ही सब यूनिवर्स कोलाइड होते हैं उसकी नींद टूट जाती है, जिसकी वजह से वो गुस्से में आ जाता है अर्थ पर अटैक करने, और उसी अर्थ पे इस समय एवेंजर्स सीक्रेट वॉर मूवी चल रही होगी। तो आगे जाके दोस्तों हम लोग को एक लेवल वाइज विलन दिखाई देंगे, पहले कैंग, उसके बाद डॉक्टर डूम, फिर एंड में गैलेक्टस। अब यहाँ पे सब एवेंजर्स को असेंबल होना पड़ेगा ताकि वो गैलेक्टस का सामना कर सके। लेकिन उससे पहले काफ़ी मूवीज़ आ जाएंगी जिसमें म्यूटेंट्स भी होंगे, जैसे कि हम लोग को दिखाई देंगे प्रोफेसर चार्ल्स जेवियर, उसके बाद वुल्वरीन और ना जाने कितने लोग। और यहाँ पर तब जाके हम लोग को और अच्छी लेवल की मूवी दिखाई दे सकती है, जिसका नाम हो सकता है एवेंजर्स एज ऑफ गैलेक्टस। क्योंकि दोस्तों हम लोग को पता है कि Loki season two Marvel Cinematic Universe के फेज फाइव में आएगा, और तब तक हम लोग काफ़ी अलग टाइप की मूवीज देख चुके होंगे, बहुत सारी ऐसी टीवी सीरीज आ गई होगी जिसमें नए सुपर हीरो हम लोग को दिखाई देंगे। और इसी के साथ यहाँ पे जब लोकी अपनी प्रॉब्लम सॉल्व कर लेगा, यानी वो एक सही यूनिवर्स खोज लेगा जहाँ पे उसे हेल्प मिल सकती है, तो उसी एग्जैक्ट मोमेंट पे हम लोग को नई avengers movie दिखाई देगी। अब यहाँ पे क्वेश्चन ये आएगा, क्या ये avengers movie हम लोग के करंट यूनिवर्स में बनेगी?
तो दोस्तों यहाँ पे ऐसा हो भी सकता है और नहीं भी, क्योंकि अब यहाँ पे मल्टीवर्स लेवल पे सब चीज़ हो रही है, इसकी वजह से ये डिसाइड करना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा कि कौन इस मूवी का पार्ट बनेगा और कौन नहीं। लेकिन हाँ, एक चीज़ तो है, अगर यहाँ पे लोकी किसी तरह थॉर से बात कर लेता है सीजन टू के बाद, तो हम लोग समझ जाएंगे कि उसकी लाइफ भी कंप्लीट हो गई है, क्योंकि अभी तो उसे सिल्वी ने एक तरीके का धोखा दे दिया है, लेकिन आगे जाके क्या पता सिल्वी भी उसके साथ हो जाए। लेकिन बात यहीं तक खत्म नहीं होती है। अगर जैसे ही मल्टीवर्स शुरू हो रहा है, जो कि हम लोग को दिखा दिया है लोकी की टीवी सीरीज में, उसके बाद ये कभी स्टेबल नहीं हो सकता है, क्योंकि मल्टीवर्स वॉर एक बार शुरू हो गई
तो यहाँ पे उसे ठीक करने का एक ही ऑप्शन है,
सबको अलग टाइमलाइन में रखना जो कि एक दूसरे से कम्युनिकेट ना कर पाए। आप जो कैंग का एक अलग वेरिएंट था जो कि लोकी और सिल्वी से बात कर रहा था, वो पहले ही समझा चुका था। या तो हम लोग उसे एकदम ऐसे रूल में रखें जहाँ पे जो लिखा है वही हो, या तो हम लोग उसे मल्टीवर्स का मौका दें जहाँ पे उसकी फ्री विल तो काम करेगी लेकिन एक तरह की वॉर हो जाएगी। यहाँ पे पूरी तरह लोकी, डॉक्टर स्ट्रेंज और वांडा पे डिपेंड करेगा कि ये लोग मल्टीवर्स की जो प्रॉब्लम है उसे कैसे डील करते हैं, क्योंकि दोस्तों कॉमिक बुक में ये तीनों के साथ काम कर चुके हैं, जो कि सिनेमैटिक यूनिवर्स में भी हम लोग को काफ़ी अच्छे तरीके से देखने को मिलने वाला है मल्टीवर्स ऑफ मैडनेस में।
और यहाँ पे हम लोग को सीजन टू में ये भी देखना पड़ेगा क्या लोकी वापस उस कैसल में जाएगा सिल्वी का पता लगाने, और अगर सिल्वी अभी होगी वहाँ पे तो उसका अगला प्लान क्या होगा। तो यहाँ पे क्या कैंग के ऑल्टरनेट वर्जन की हर एक बात सच थी या फिर उसने कुछ गलत भी कहा है? क्योंकि दोस्तों यहाँ पे तो इनडायरेक्ट वे में ये कहना चाह रहा है ना कि जब तक वो टाइमलाइन पे रूल करेगा तब तक सब कुछ सही चलेगा, लेकिन जहाँ वो हटा वो चीज़ नहीं संभल पाएगी।
तो दोस्तों ये थी एक अमेजिंग अपडेट
रिलेटेड थी loki season 2 और avengers 5 मूवी से।
आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वैसे आपके क्या व्यूज़ इस पर्टिकुलर टॉपिक पे, अपने व्यूज़ जरूर कमेंट कीजिए। दोस्तों अगर आप ऐसे सुपर हीरो कंटेंट एंजॉय करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे सुपर हीरो फैमिली का हिस्सा बन जाएगा।